हेलो बच्चा लोग, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सब? सभी बच्चे लोगों को मैं स्वागत करता हूं Unacademy के Defence Gurukul चैनल पर। और आज आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर मैं स्ट्रैटेजी लेकर आया हूँ। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर कुछ ऐसे चैप्टर के बारे में बता दीजिए जिससे हमारा nda का मैथमेटिक्स क्वालिफाई हो जाए, हमें नहीं सीखना मैथमेटिक्स, हमें नहीं करने हैं पूरी मैथमेटिक्स, सर ऐसा कुछ बता दीजिए जिसे पढ़कर हम लोग nda 2 2024 को यहाँ पर क्रैक कर सकें। तो लीजिए, ये है सेशन आपके लिए। तो ये खासकर उन बच्चों के लिए जो maths में थोड़ा सा कंसाइज स्टडी करना चाहते हैं, सिर्फ इतना ही पढ़ना चाहते हैं जितना एग्जामिनेशन क्रैक हो जाए, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टारगेट 60 मैंने इसका नाम दिया है बेटा, ठीक है। टारगेट 60 का मतलब ऐसा कि 60 सवाल आप लोग अप्रोच करो और सही सवाल करके आओ, मतलब सारे सवाल सही जवाब दो, कोई भी गलत जवाब मत दो। अगर आप ये टारगेट 60 बहुत अच्छे से करते हो, आसान सवालों को ढूंढ कर आप ऐसे करते हो, तो बहुत आसानी से आप मैथमेटिक्स का जो एग्ज़ाम है, जो रिटन पार्ट है, वो आप आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं, है ना। तो मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ the most important chapters to be covered to crack the NDA 2 2024 mathematics part, है ना। तो इसे बहुत अच्छे से सुनिएगा, बहुत अच्छे से पॉइंट आउट कीजिएगा। मैं यहाँ पर आप लोगों को चैप्टर्स भी बताऊंगा और उनके साथ साथ उनकी वेटेज भी बताऊंगा और थोड़ा बहुत आइडिया भी दे दूंगा कि एक एवरेज बच्चा जो है वहाँ से कितने क्वेश्चंस को आसानी से अटेम्प्ट कर सकता है, वो भी विदाउट एनी गलती, और कैसे कैसे आप 60 सवाल का जो आंकड़ा है वो पूरा कर सकते हैं। अगर आप 60 सवाल सही करते हैं विदाउट एनी एरर तो आप आराम से 150 सवाल क्रैक कर सकते हैं और 150 मार्क्स क्रैक कर सकते हैं 300 में से। और यकीन मानिए अगर आप maths में 120 से 140 तक के बीच में अगर आप ला रहे हैं तो आपने बहुत अच्छा स्कोर किया है। और अगर मान लीजिए आप 150 तक का टारगेट नहीं ले पा रहे हैं, 120 या 140 के बीच में रह रहे हैं, तो यकीनन मैं आपसे ये उम्मीद करूंगा कि आपकी एक टायर में ज़रूर हवा कम होगी तो दूसरे वाले में अच्छी हवा रखी हुई है, यानी आप जीएटी में बहुत मेहनत कर रहे हैं, आपको जीएटी में इंटरेस्ट है, आप जीएटी में अपना स्कोर बूस्टअप कर लेंगे। तो याद रखिएगा बेटा, मिनिमम टारगेट आपको 120 रखना है। मैं यहाँ पर आपको टारगेट दे रहा हूँ 60 सवाल, यानी कि एक 150 मार्क्स तक का, लेकिन मिनिमम टारगेट आपका कितना रहेगा कि सर 120 तो करना ही करना है और जीएटी में अच्छा खासा स्कोर बूस्ट करना है। अगर आप इस सिचुएशन में कि सर maths में भी हवा कम है और जीएटी में भी हवा कम है, तो बेटा दिक्कत है, ऐसे पार नहीं होगा। तो इस बात को ध्यान रखिए, किसी एक पेपर में तो आप स्कोर बूस्ट करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। हाँ, कहने के लिए बात यह है कि मैथमेटिक्स का पेपर थोड़ा कंपैरेटिवली मुश्किल होता है, तो जीएटी में आप आसानी से स्कोर कर सकते हैं, तो उस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए टारगेट 60 के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले जो चैप्टर आता है that is trigonometry. और यहाँ से अगर मैं ऑन एन एवरेज बात करूँ तो सर जी करीब करीब 15 क्वेश्चंस तक पूरे पूरे ट्रिग्नोमेट्री में पूछ लिए जाते हैं, है ना। इन 15 क्वेश्चंस के अंदर आपके कौन कौन से वैरायटी के टॉपिक्स रहते हैं बेटा? ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज रहती है, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस रहते हैं, हाइट्स एंड डिस्टेंसेस रहते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल रहते हैं और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री रहती है। अगर मैं लेवल ऑफ द क्वेश्चंस के बारे में बात करूं तो आप इनमें से करीब करीब 10 सवाल जो है आउट ऑफ 15 सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ से आप अपने दिमाग में सेट कर लीजिए कि सर हम यहाँ से 10 सवाल ज़रूर लगाएंगे। पांच सवाल का मैं लेवरेज दे रहा हूं कि आप लोग डिफिकल्ट क्वेश्चन लगे या फिर नहीं समझ में आए या फिर नहीं सॉल्व हो पाए तो आप इनको छोड़ सकते हैं। इस टॉपिक को करने के लिए अगर आपको बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक होना है तो मैं सबसे पहली रिकमेंडेशन करूंगा कि आपको क्लास इलेवेंथ की आर डी शर्मा से ट्रिग्नोमेट्री प्रैक्टिस कर लेनी है, पूरी की पूरी, कुछ भी नहीं छोड़ना है, बिल्कुल नहीं सर जी, पूरी की पूरी आपको प्रैक्टिस करनी है। तब आप ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस, इन पर बहुत अच्छा कमांड हासिल कर लेंगे। बाकी heights and distance, properties of triangle और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री, इन तीनों के लिए आप लोग किसको फॉलो कीजिए बेटा, आप लोग फॉलो कीजिए माइलस्टोन बैच को। किसको? माइलस्टोन बैच को फॉलो कीजिए। और उसके अंदर मैंने आपको बेटा थ्योरी भी बता रखी है और साथ साथ उसके लिए मैंने एमसीक्यूज भी बता रखे हैं। आप इन दोनों को फॉलो कीजिए, आपका काम हो जाएगा श्योर शॉट। इससे ज्यादा करने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ आपको पार करने में लगा पड़ा हूं, ठीक है। चलिए अगला लेवल पर अगर मैं बात करूं तो फिर आता है मैट्रिक्स एंड डिटरमिनेंट्स। बेटा यहां से हमें करीब करीब 10 क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो बेटा ये भी अच्छा खासा वेटेज है, जिसमें से मैं कहता हूं कि सर सात से आठ सवाल आप आराम से क्रैक कर सकते हैं। सात से आठ सवाल, मैं सात मिनिमम लेकर चल रहा हूं कि सात से आठ सवाल में से सात सवाल आप आराम से क्रैक कर सकते हैं। इसके अंदर मैट्रिसेस एंड एल्जेब्रा आता है, adjoint and inverse of matrix आता है, डिटरमिनेंट्स आता है, सॉल्यूशन ऑफ लीनियर इक्वेशंस आते हैं। इसके लिए बेटा जो सबसे पहली रिकमेंडेशन है वो ये कि R S Agarwal for NDA इस किताब को लगाइए, इसमें बहुत वैरायटी के क्वेश्चंस आप लोगों को मिल जाएंगे। दूसरे लेवल पे मोर प्रैक्टिस के लिए आप माइलस्टोन बैच को जरूर फॉलो करें, क्योंकि इसके अंदर मैंने आपको और वैरायटी के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाए हुए हैं, ठीक है। थ्योरी भी पूरी करवाई हुई है, साथ ही मैं प्रैक्टिस भी आप लोगों को इसके ऊपर करवाऊंगा, तो ये काफी इंपॉर्टेंट फेज आप लोगों के लिए हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखेंगे मैट्रिक्स डिटरमिनेंट्स ट्रिग्नोमेट्री बहुत जरूरी है। नेक्स्ट लेवल पे अगर मैं बात करूं सर, उसके बाद आ जाता है प्रोबेबिलिटी, और प्रोबेबिलिटी में भी 10 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। ये 10 सवाल में से आप आराम से 8 क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। कुछ ही सवाल जो होते हैं वो शायद आप लोगों के डिफिकल्ट लगेंगे, लेकिन मैं एक एवरेज बच्चे के हिसाब से बात करूं तो आराम से 8 सवाल आप सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको अगेन बेटा NCERT plus RD Sharma practice करनी है, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ की, क्लास ट्वेल्थ की प्रोबेबिलिटी के लिए आप बेटा एनसीईआरटी और आरडी शर्मा कर सकते हैं। दूसरा बेटा आप लोगों को क्या प्रैक्टिस करना है, nda की आर एस अग्रवाल आपको प्रैक्टिस करनी है। तो इससे आप जितने वैरायटी के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लोगे आपका काम हो जाएगा। यकीन मानिए बेटा प्रोबेबिलिटी को अगर आप मजबूत करना चाहते हैं तो आपका परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशंस बहुत अच्छा होना चाहिए। परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशंस की अगर मैं बात करूं तो इसका अगला टॉपिक है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन। बेटा करीब करीब ये आपसे सात से पांच से सात क्वेश्चन पूछ लेता है, फाइव टू सेवन क्वेश्चंस पूछ लेता है। और बहुत बेसिक लेवल के सवाल अगर पूछे जाते हैं तो आप करीब करीब चार में से सात, चार सवाल सात में से सॉल्व कर सकते हैं। तो ये वेटेज आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है।
तो मैं ये मान के चलता हूं कि यहाँ पर आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। इसके लिए आप क्या करें, इसके लिए भी आप बेटा क्लास इलेवेंथ की आर डी शर्मा पूरी लगाएं, क्लास इलेवेंथ की आर डी शर्मा पूरी लगाएं, इसमें जितने वैरायटी के क्वेश्चंस हो आप लोग प्रैक्टिस करें। दूसरा बेटा आप लोग माइलस्टोन बैच की थ्योरी लेक्चर को और साथ साथ उसके एमसीक्यू लेक्चर को भी आप जरूर फॉलो करें, तो माइलस्टोन बैच से आपको काफी फायदा होगा, ठीक है। इसके अंदर fundamental principle of counting, permutations, combinations और बेटा ज्योमेट्रिकल एप्लीकेशंस जैसे क्वेश्चंस काफी बनते हैं। और यकीन मानिए बेटा ये चैप्टर इसलिए इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आपको परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन नहीं आता है तो या आप अगर आठ क्वेश्चन जो मैं एक्सपेक्टेशन बोल रहा हूं ये ऑटोमेटिकली चार भी नहीं हो पाएंगे, क्योंकि प्रोबेबिलिटी सत्तर अस्सी परसेंट तक परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन पर डिपेंडेंट होता है। अगर आपको पीएनसी के लॉजिक्स ही नहीं पता, अगर आपको सिलेक्शन या फिर परम्यूट करना नहीं ना आता है, तो आप प्रोबेबिलिटी प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में बहुत परेशानी फेस करेंगे। तो ये आप याद रखिए कि प्रोबेबिलिटी करने के लिए मुझे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन मजबूत होना चाहिए और परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन को ऐसे तैयार करना है, प्रोबेबिलिटी को ऐसे तैयार करना है, राइट। चलिए अगले स्टेप पर अगर मैं बात करूं, now we are discussing about the statistics, जिससे अगेन 10 क्वेश्चंस तक पूछे जाते हैं। और इसमें भी मैं कहता हूं कि सर सात से आठ सवाल आराम से सॉल्व किए जा सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस होते हैं ट्रिकी, तो मैं कहता हूं थोड़ा बहुत तो पढ़ के जाऊंगा ना यार, थोड़ा बहुत तो पढ़ के जाओगे। अगर मैं आपको पूरा सिलेबस पढ़ने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, उसका कुछ ही हिस्सा पढ़ने के लिए बोल रहा हूँ, तो उससे तो अच्छे से पढ़ोगे। तो यहाँ पर मैं आप लोगों से एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप आराम से आठ सवाल सॉल्व करें, ठीक है। इसके लिए आप लोग क्या करेंगे बेटा, इसके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भर भर के प्रैक्टिस कीजिए, जितने हो सके उतने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जितना हो सके उतने पुराने सवाल nda के करिए, क्योंकि यहीं से आपको सबसे ज्यादा वैरायटी के क्वेश्चन मिलेंगे। दूसरे नंबर पर आप आर एस अग्रवाल को फॉलो कर सकते हैं nda के, इसमें भी आपको काफी अच्छे वैरायटी के क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो प्लीज इन्हें जरा सीरियसली फॉलो कीजिएगा बेटा, क्योंकि ये आपको बहुत तेजी से स्कोर बूस्ट करने के लिए टॉपिक्स फायदे की चीज है, है ना। अच्छा, इसके बाद अगर हम लोग आते हैं सीक्वेंस एंड सीरीज में, तो सीक्वेंस एंड सीरीज में करीब करीब बेटा हमारे पास छह से आठ सवाल पूछ ले जाते हैं। तो मैं मिनिमम अभी रख रहा हूं कि सर छह सवाल पूछ ले जाते हैं। इसमें से आप लोग चार सवाल तक का टारगेट जरूर रखिए कि सर मैं चार सवाल जरूर सॉल्व कर पाऊंगा, हालांकि छह के छह हो सकते हैं अगर आपको सही तरीके से आता है। इसको प्रैक्टिस करने के लिए आपको कहां पर ध्यान देना है, आपको ध्यान देना है बेटा क्लास इलेवेंथ की आर डी शर्मा, ठीक है, क्लास इलेवेंथ की आर डी शर्मा। दूसरे नंबर पर आपको R S Agarwal for NDA, ठीक है, और तीसरे नंबर पर आपको माइलस्टोन बैच को फॉलो करना है, सो that आप ज्यादा से ज्यादा बेहतरी के साथ इन चीजों को समझ पाए और इनको अप्लाई कर पाए। एपी, जीपी, हार्मोनिक प्रोग्रेशन और सीरीज सम से ये कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं। आर डी शर्मा में आप देखो तो हार्मोनिक प्रोग्रेशन आपको नहीं पढ़ने को मिलता है, तो एपी और जीपी के बहुत वैरायटी के क्वेश्चंस होते हैं और जो एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो इनको आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट लेवल पे हम लोग कहते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। बेटा क्वाड्रेटिक इक्वेशंस आपको करीब करीब पांच सवाल पूछ लिया जाता है, कभी कभी तो ये आठ सवाल भी पूछ लेता है। भाई साहब क्या बात कर रहे हो? हाँ, तो पांच सवाल पूछ रहा है। मैं कहता हूं बेटा इनमें से चार सवाल सॉल्व करने की हिम्मत रखिए, क्योंकि आपने इसे पहली बार क्लास टेंथ में भी पढ़ा होता है, क्लास इलेवेंथ में भी पढ़ा होता है और इसके मेजर एप्लीकेशंस बेटा हर जगह देखने को मिल जाते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि बच्चों को ये टॉपिक बहुत अच्छे से आता होगा। Roots and coefficients class tenth से, location of roots class eleventh से, क्यूबिक एंड बाइक्वाड्रेटिक इक्वेशन अभी ये थोड़ा ज्यादा पूछा जा रहा है, तो आप लोग यहाँ पर प्राइमरीली फोकस कीजिएगा क्यूबिक और बाइक्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स को लेकर जो रिजल्ट्स होते हैं, मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू से काफी क्वेश्चंस बनते हैं, तो इन पर थोड़ा सा फोकस कीजिएगा बेटा, ये हमारा टारगेट हो जाएगा। नेक्स्ट लेवल पे अगर मैं कॉम्प्लेक्स नंबर्स की बात करूं तो अगेन यहां से हमारे पास करीब करीब पांच क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कभी कभी ज्यादा भी पूछ लेता है, तो अगेन हम लोग टारगेट करते हैं कि सर पांच में से चार सवाल, क्योंकि इजी टॉपिक है इसलिए मैं बोल रहा हूं कि बेटा यहां पर ज्यादा फोकस कीजिएगा। इसकी प्रैक्टिस करने के लिए आप क्या कर सकते हैं बेटा, क्लास इलेवेंथ की आर डी शर्मा प्रैक्टिस कीजिए, और बेटा इसके साथ साथ दूसरे नंबर पर क्या प्रैक्टिस कीजिए, आर एस अग्रवाल प्रैक्टिस कीजिए nda की, ठीक है। तो वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आप लोगों को प्रैक्टिस हो जाएगा। चाहे तो आप मेरे साथ साथ माइलस्टोन बैच में इसकी थ्योरी को और इन डेप्थ नॉलेज के साथ इसे पढ़ सकते हैं, जिसमें modulus and argument, polar form और यूलर फॉर्म और क्यूब रूट ऑफ यूनिटी। आप देखेंगे कि क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी काफी फेवरेट टॉपिक हो रखा है हमारे nda के upsc वाले पार्ट में। अगर हम लोग nda के एग्जामिनेशन में बात करें तो क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पर देखने को मिलते हैं बार बार, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब बचते हैं इन चैप्टर्स में से। बेटा इन चैप्टर में से मतलब मैं अगर बात करूं सेट्स, रिलेशन, फंक्शंस, इसका सेट्स वाला पार्ट काफी आसान बच्चों को लगता है, लेकिन रिलेशन फंक्शंस जो है वो काफी दिक्कत देता है। तो मैं मान के चलता हूं सेट्स में से कभी कभी क्वेश्चन आता है, कभी कभी नहीं आता है, तो एक मार्क्स तो एक क्वेश्चन तो आप यहां से ले सकते हैं। अगर मैं रिलेशन फंक्शंस को स्किप ही कर दूं, मैं आपके हिसाब से बात कर रहा हूं बेटा, वैसे मैं कुछ भी स्किप करने के लिए नहीं बोलता हूं, लेकिन सेट्स में से एक क्वेश्चन, रिलेशन फंक्शन से अंदर चुका एक क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाए, ठीक है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से बेटा दो सवाल तो मैं आपको कहूंगा कि बेटा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से आप दो सवाल लगा सकते हो, section formula, mid point formula, distance formula पर बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं। अगर आप इसमें क्लास इलेवेंथ और टेंथ टेंथ और इलेवेंथ की कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हो तो दो सवाल आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं। कोनिक सेक्शंस बेटा मैं कहता हूं कि अगर आपको दिक्कत देता है तो कोनिक सेक्शन स्किप कर दीजिए, कोई बहुत बड़ा लोड नहीं है कि करना ही करना है, नहीं सर ये है वो है, लेकिन हाँ इसके यूसेज जो है देखे जाते हैं डेरिवेटिव्स के एप्लीकेशंस में, जहां पर एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स बड़ा बच्चों को परेशान करता है, तो यहां पर मैं कहता हूं कि वैसे तो पांच छह सवाल पूछ लिया था एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से, लेकिन मैं एक क्वेश्चन की उम्मीद आप लोगों से जरूर रखूंगा कि आप इसको करें। और इसके लिए आप क्या करें, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स के लिए क्लास ट्वेल्थ की आर डी शर्मा को जरूर प्रैक्टिस करें, क्योंकि वहां से बेहतर सवाल आप लोगों को मिल सकते हैं और उन्हीं से मिलते जुलते सवाल आपको एग्जामिनेशन में रिजल्ट बेसिस पे मिल जाएंगे। हालांकि आर डी शर्मा के क्वेश्चन जो होते हैं वो थ्योरेटिकल सॉल्यूशंस होते हैं, वो लंबे होते हैं, लेकिन उनके रिजल्ट्स को अगर आप एनालाइज करते हैं तो उनके बेसिस पे यहाँ पर क्वेश्चन मिल जाते हैं। लिमिट्स एंड कॉन्टिन्यूटी से करीब करीब बेटा चार से पांच सवाल पूछे जाते हैं, और अगर आप लिमिट्स को बेटा ईमानदारी से पढ़ते हो तो तीन सवाल मैं यहां से आप लोगों की उम्मीद करता हूं। थोड़ा सा पढ़ लो बेटा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वेक्टर अलजेब्रा आराम से यहाँ पर पांच से छह क्वेश्चन वेक्टर अलजेब्रा में पूछ लिए जाते हैं। थ्री डी में मिलाकर अगर मैं इन दोनों को मिलाऊं तो सात से आठ क्वेश्चन वेटेज बन जाता है वेक्टर और थ्री डी का मिलाकर। तो मैं यहां से कहता हूं कि आप तीन क्वेश्चन यहां से ले लो बेटा, दो क्वेश्चन यहां से ले लो। क्या है, क्लास ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी को अच्छे से पढ़ लीजिए, उसके आर डी शर्मा को प्रैक्टिस कर लीजिए, और बेटा मेरे माइलस्टोन बैच से लेक्चर को ले लीजिए, बाकी सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट लेवल पे बाइनोमियल थ्योरम काफी अच्छे वेटेज में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, चार से पांच सवाल पूछ लिया जाता है। मैं कहता हूं टॉपिक आसान है तो तीन सवाल आप यहां से ले सकते हो आराम से। स्ट्रेट लाइंस आप एक सवाल कोशिश कर सकते हो, अगर आपने क्लास इलेवेंथ की स्ट्रेट लाइंस पढ़ी है तो एक सवाल तो आप सॉल्व कर ही सकते हो यहाँ से। डेरिवेटिव्स आसान होता है तो क्वेश्चन कम आते हैं, लेकिन दो सवाल आराम से सॉल्व हो जाएंगे। इंटीग्रेशन मैं कहता हूं अगर आपको नहीं आती बेटा स्किप कर दो। डिफरेंशियल इक्वेशन अगर नहीं आती तो स्किप कर दो, लेकिन ऑर्डर एंड डिग्री का एक क्वेश्चन जरूर आता है, तो आप यहां से एक क्वेश्चन तो लगा ही सकते हो। इंटीग्रेशन अगर दर्द दे रहा है, पीड़ा दे रहा है, दुख दे रहा है तो जाने दो ना यार, आपको तो साठ का आंकड़ा पार करना है। तो अब अगर मैं टोटल गिन के चलूं, मैंने अंदाजा मिनिमम लेवल पे आप लोगों को छोड़ छोड़ के सवाल बताए हैं, तो यहां पर आपको दस क्वेश्चन मारने हैं, ठीक है। यहाँ सात यानी सत्रह हो गए, यहाँ पर आठ यानी कि पच्चीस हो गए, यहाँ पर चार यानी कि उनतीस हो गए, उनतीस और आठ लगाएंगे तो बेटा थर्टी सेवन हो गए, thirty seven plus four forty one हो गए, फोर्टी वन प्लस फोर बेटा forty five, forty five, forty nine, forty nine plus बेटा three, fifty two, fifty two plus seven, fifty nine, fifty nine plus six, sixty five और थ्री, यानी मैं करीब करीब ना ना करते हुए भी आप लोगों को 68 क्वेश्चंस तक का टारगेट दे पा रहा हूं कि आप आराम से ऐसे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं जो बहुत आसान होते हैं। मत करो मुश्किल वाले सवाल, मत करो कि हाँ जिसमें आपको ज्यादा दिमाग लगाना पड़ रहा है या फिर कोई ऐसा जो बहुत लेंदी लेंदी क्वेश्चंस दिख रहे हैं, मत करो यार। कौन कह रहा है? मैंने कहा कि अगर आपने इन सभी के सभी टारगेट में, फिर से मैं ये चीज बताना चाहूंगा because this is really very important, मैं बार बार ये चीज बच्चों का ध्यान खींचना चाहता हूं कि आपको 120 सवाल सॉल्व करने के लिए सिलेक्शन नहीं दिया जा रहा है कि आपको 120 के 120 सवाल सॉल्व करने हैं, नहीं। मैं कह रहा हूं कि अगर आप यहां से 60 क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो आपका स्कोर हो जाता है डेढ़ सौ, वन फिफ्टी हो जाता है। सिलेक्शन के लिए बेटा बहुत कम मार्क्स चाहिए।
बार बार बता रहा हूं, अगर मैं 33% जो स्टैंडर्ड होता है अगर 100 मार्क्स भी ले लूं तो भी आप उससे 50 ऊपर हैं। और अगर मैं कट ऑफ के हिसाब से जाऊं तो बेटा आराम से 120 से 130 लाख मार्क्स लाने वाला maths के अंदर जो बच्चा है वो आराम से कट ऑफ को क्लियर कर जाता है। तो मैं आपको ये 150 मार्क्स का जो टारगेट है ये आप लोगों को निकलवाना चाहता हूं, जिससे मैंने आपको 68 क्वेश्चंस तक के टारगेट दिया। आप 60 क्वेश्चन का टारगेट कर लो, थोड़ा और अपनी तरफ से छोड़ लो कि हाँ सर मैं और सेफ खेलूंगा। मैं कहता हूं कि ये कौन से क्वेश्चंस आपको बोल रहा हूं, ये इजीएस्ट क्वेश्चंस मैं बोल रहा हूं कि जो सबसे आसान होंगे, आप उनको चुनो, उनको सॉल्व करो। बस एक ही बात ध्यान रखिएगा, चाहे जब तक आपको कंफर्म ना हो जाए कि मेरा आंसर आ चुका है और यही आंसर है और इसके अलावा कोई आंसर ना हो, तब तक मत लगाइए बेटा। आपको लग रहा होगा कि 120 क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको ढाई घंटे दिए गए हैं, आप अपना माइंडसेट तैयार करिए कि मुझे 60 क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ढाई घंटे दिए गए हैं। देखो अपने आप आपका रिजल्ट जो है वो बेहतर हो जाएगा, आप कॉन्फिडेंटली क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, बिकॉज अब आपका टाइम जो है वो दो गुना टाइम आपको फील होने लग जाएगा। और आराम से जब आसान सवालों को ध्यान से पढ़ते हुए सॉल्व करेंगे, रिकॉल करेंगे, तो आपको आंसर आएगा। आपको ये नहीं सोचना है कि मुझे 120 सवाल सॉल्व करने हैं। अगर आप maths में कमजोर हैं, अगर आप सिर्फ कट ऑफ क्लियर करना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले अपना माइंडसेट चेंज करना होगा कि मैं 60 सवाल के लिए यहाँ पर लड़ाई करने आया हूं और मैं 60 सवाल सॉल्व करूंगा, लेकिन सही करूंगा। ये बात सबसे पहले अपने दिमाग में सेट कीजिए। जिस दिन ये बात आपके दिमाग में सेट हो जाएगी, ऑटोमेटिकली बेटा आपका रिजल्ट यहां पर निकल आएगा और आपको बिना किसी एफर्ट के आप कर सकते हैं। लेकिन एफर्ट कहां लगाना है? एफर्ट लगाना है बेटा एग्जाम डे से पहले पहले तक आपको जो चैप्टर जैसे मैंने जहां से पढ़ने के लिए बोला है वहां से पढ़ना है और बहुत डिटेल में पढ़ना है, और आखिरी दिन तक उस चैप्टर के इतने सवाल लगाने हैं, इतने सवाल लगाने हैं कि आप उसके हर ऑलमोस्ट हर वैरायटी के क्वेश्चन से अवगत हो, पहचान रखते हो, उसको सॉल्व करने का आपको आइडिया हो। क्योंकि जब वो nda में पूछा जाएगा तो उसका लेवल बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होगा, क्योंकि मैंने आपको टारगेट कौन से क्वेश्चन के लिए कहा, ईजीएस्ट वाले सवालों को टारगेट करने के लिए कहा, जो कि ऑब्वियसली बात है सर सॉल्व हो जाएंगे। आपने nda 2 2024 का डिटेल्ड सॉल्यूशन मेरे थ्रू देखा है, जिसमें आपको पता चला कि पेपर में वो क्वेश्चन मुश्किल लग रहे थे, लेकिन एक्चुअली में वो क्वेश्चन मुश्किल नहीं थे। जब मैंने आपको उनका एक्सप्लेनेशन दिया तो बस आपको ठंडे दिमाग से सोचना था, वो क्वेश्चन का सॉल्यूशन था, बिल्कुल था, आसान था, डेफिनेटली आसान था सर जी। शायद उसमें से 10-20 सवाल ऐसे थे जो कि थोड़े से क्रिटिकल थिंकिंग थे या फिर लेंदी प्रॉब्लम्स थे, लेकिन मैंने कहा ना कि जब आपका टारगेट ही 60 क्वेश्चन का है तो काहे को परेशान हो रहे हो उन 10-20 सवालों के लिए जो कि क्रिटिकल थिंकिंग में थे या फिर लेंदी क्वेश्चंस थे, तो उनको हम जाने दे सकते हैं।
तो मेरे ख्याल से ये बात आप लोगों को समझ में आ गई है। मैं बहुत ज्यादा लंबा सेशन नहीं रख रहा हूं, शॉर्ट एंड क्रिस्प आप लोगों के लिए रखा है ताकि इंफॉर्मेशन यहां से आप लोगों तक पहुंचे और ज्यादा से ज्यादा बेटा मेहनत आप लोग कर पाए एक डायरेक्शन के साथ और आप रिजल्ट को यहां पर अचीव कर पाए और मेरे साथ शेयर करें। तो अगर आपको कोई और भी डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो ये सेशन मैं यहीं पर समाप्त करता हूं और मेरे ख्याल से आप लोगों को आपके सवाल का जवाब मिल चुका है। बहुत दिनों से बच्चे कह रहे थे कि सर हम कौन से ऐसे चैप्टर्स करें, कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं जिससे बहुत ज़्यादा ना पढ़ना पड़े लेकिन एग्जाम क्लियर हो जाए। तो ये वो तरीका है जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ दोस्तों। तो आने वाले ये जो ढाई महीने हैं इसमें जुट जाइए, जितना बताया जैसे बताया पूरा सुबह शाम लगाकर जैसे भी समय निकलता हो बेटा इसे करिए। तो बस ये करके देखिए और फिर मुझे बताइए कि आप लोगों को कितना बेनिफिट हुआ, क्या आप लोगों ने रिटर्न फोड़ा। तो बस यही है, ऐसे ही आप प्रॉब्लम्स अपने कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए और कुछ भी रहेगा तो मैं आप लोगों को बताऊंगा। So that's all guys, thank you very much. मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।